Hello friends, welcome to Gargi Classes. Rajasthan ancient history का अपनी एक सीरीज चल रही है, उस सीरीज़ में आज अपन बात करेंगे ochre colour pottery culture. Ochre colour pottery culture. Ochre colour कैसा बताया था, ये देखो, ये बैकग्राउंड में ये वाला जो कलर है इस तरीके का होता है। इसको अगर बेक कर दो, मतलब सेक सिकाई हो जाए अगर इसकी, तो लगभग ऐसा कलर हो जाता है रेडिश। ठीक है, तो Ochre Coloured Pottery Culture ये भी चैल्कोलिथिक ही एज के अंडर आता है। चैल्कोलिथिक का मतलब बताया था मैंने कॉपर एज, क्योंकि जैसा कि अर्लियर ये एविडेंसेस मिले थे यहाँ पर कि कॉपर के एविडेंसेस भी इस एरिया में अपने को मिले थे, उन्हीं एविडेंसेस के बेसिस पे बाद में और एक्सकेवेशन हुआ और एक्सकेवेशन में पता पड़ा कि कॉपर के साथ साथ में इनिशियली जब एक्सकेवेशन दोबारा रीस्टार्ट किया गया, ठीक है, तो उस टाइम पे खुदाई के टाइम पे कॉपर के जो टूल्स थे, कॉपर के जो इक्विपमेंट्स थे, उनके अलावा पॉटरी भी मिली। पॉटरी मतलब बर्तन मिले, किससे बने हुए, ऑकर कलर, जिनका कलर कैसा था, ऑकर कलर, जो मैंने अभी बता दिया आपको। ठीक है, तो इसके बारे में आज अपन डिटेल में बात करेंगे। Ochre Coloured Pottery Culture जो है वो राजस्थान के कौन-कौन से एरियाज़ में स्प्रेडेड है, ठीक है, क्या इसकी फीचर्स रहे हैं और कैसे कैसे टूल्स और कैसा सिविलाइजेशन ये सिस्टम था। एक चीज़ मैं ये बता दूं, ये इंडस वैली सिविलाइजेशन के कंटेम्प्रेरी ही थे और आहड़ बनास जो कल्चर अपन ऑलरेडी पढ़ चुके हैं उसी के टाइम पे था। और जो आहड़ बनास का जो लेक्चर था, फर्स्ट पार्ट था, उसमें मैंने क्लियर किया था कि चैल्कोलिथिक पीरियड, जहाँ जब कॉपर का इन्वेंशन हो चुका था या कॉपर का यूज़ शुरू हो चुका था ह्यूमन बीइंग के द्वारा, उस टाइम पे इंडियन सबकॉन्टिनेंट, इंडियन सबकॉन्टिनेंट में कौन-कौन से कंट्रीज आते हैं आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं मुझे, ठीक है। इंडियन सबकॉन्टिनेंट में अलग-अलग रीजन्स में उस टाइम की अलग-अलग कल्चर्स मिली। वहाँ पर एक जो कल्चर थी वो कौन सी थी, आहड़ बनास, और उसके अलावा एक और कौन सी थी जो राजस्थान से रिलेशन, रिलेशन रखती है, Ochre Coloured Pottery Culture. ठीक है, अभी तक अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, जिससे कि आपको आने वाले वीडियोस मिल जाएं। क्योंकि RAS English particularly बात करूं तो उसमें आपको पूरा कोर्स मैं कवर कराऊंगा और साथ में अगर फैसिलिटी हुई तो रिसोर्सेज के अपग्रेडेशन के साथ में आपको और बढ़िया क्वालिटी के वीडियोस मिलना शुरू हो जाएंगे। बाकी फ़िलहाल जो अभी कंटेंट हमने शुरू किया है वो कंटिन्यू रहेगा। ये सिलेबस जो है अपन फॉलो कर रहे हैं RAS RPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से, बट ये इंग्लिश मीडियम से प्रिपरेशन करने वाले Other Exams के लिए भी, जो स्टूडेंट्स इंग्लिश मीडियम से प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत फ़ायदेमंद साबित हो सकती है ये सीरीज़। ठीक है, Rajasthan Geography की, Rajasthan History की और World Geography की, और एक एडिटोरियल डिस्कशन और शुरू किया है वो भी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का अपना डिस्कशन। देखो, ochre, ochre colour culture, ochre colour pottery culture of Rajasthan, culture का और सिविलाइजेशन का डिफरेंस मैंने ऑलरेडी बता दिया है, आप प्रीवियस लेक्चर में जाके देख सकते हैं। ठीक है, क्या है कि कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है ये।
तो राजस्थान की अगर अपन बात करें, राजस्थान में इंडस वैली सिविलाइजेशन के कंटेम्प्रेरी दो सिविलाइज दो कल्चर्स हुई जिनके बारे में आहड़ बनास के बारे में ऑलरेडी अपन बात कर चुके हैं। अब अपन बात करेंगे ओसीपी। अब मैं शॉर्ट में ओसीपी ही बोलूँगा, ओसीपी कल्चर। 1951 में ये बताया गया कि यूपी के बिजनौर डिस्ट्रिक्ट में दो गांव हैं, बिसौली और राजपुर पारसू। ठीक है, बिसौली और राजपुर पारसू दो ऐसे विलेजेस हैं कि वहाँ पर पहले कॉपर के बहुत बड़े हॉर्ड्स मिले हैं, मतलब बहुत बड़े भंडार मिले हुए हैं, तो वो चैल्कोलिथिक साइट्स ही हैं। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए अपने जो हिस्टोरियन हैं, जियोलॉजिकल एक्सकेवेटर जो रहे हैं बीबी लाल, उन्होंने इस चीज़ को क्यूरियोसिटी से देखा और फिर उन्होंने वहाँ पर जाके एक्सकेवेशन शुरू कराई। पर वहाँ पर देखा गया कि जो कॉपर के हॉर्ड्स बताए गए थे, जो पहले खुदाई के अंदर छोटी मोटी खुदाई हुई थी 1951 से पहले, तो उन खुदाई उन एक्सकेवेशन प्रोसेसर प्रोसेसेस में कॉपर का मिलना तो बताया गया, बट जब बीबी लाल ने शुरू किया गया किया तो वहाँ पर इनको Ochre Coloured Pottery भी मिली। मतलब कंपैरेटिवली कॉपर का जो जितना मिलना था उससे ज़्यादा ओसीपी मतलब ochre colour ochre coloured pottery ज़्यादा मिली, ओसीपी ज़्यादा मिला वहाँ पे। तो बीबी लाल ने इस वजह से इस पूरी साइट के चारों तरफ जितने भी एरियाज़ के अंदर प्रोबेबिलिटी मिली कि हाँ यहाँ पर आपको खुदाई करनी चाहिए, तो वहाँ पर उनको ओसीपी की क्वांटिटी ज़्यादा मिली। तो इन्होंने एक कोरिलेशन भी स्टैब्लिश किया कि कॉपर और ओसीपी के बीच में कुछ ना कुछ रिलेशन रहा हुआ है। मतलब कॉपर आपने यूज़ किया तो चैल्कोलिथिक हो गई, बट जब बीबी लाल ने एक्सकेवेशन किया तो इनको ओसीपी ज़्यादा मिला, तो इस वजह से इन्होंने इसके बीच में रिलेशन स्टैब्लिश किया। और जब Chalcolithic Age की बात आती है इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, तो ओसीपी कल्चर भी अपन बात करते हैं। इसी वजह से आज का ये अपना टॉपिक अपन ने पिक किया है। तो लगभग 950 साइट्स को एक्सकेवेट कराया था बीबी लाल ने, जो कि वेस्टर्न यूपी, हरियाणा और राजस्थान वाले रीजन में खुदाई की गई थी। अब देखते हैं ये जो Ochre Coloured Culture था, ओसीपी कल्चर, इसका क्या फीचर रहा और कौन-कौन से पर्टिकुलर रीजन रहे। फर्दर देखा जाए तो यहाँ पर कॉपर हॉर्ड्स भी आपको मिले थे पहले, इसलिए आपने इसकी डिस्कवरी को ग्रुप कर दिया। ठीक है, तो Chalcolithic Age पढ़ रहे हैं पर उसके अंदर भी क्या देख रहे हैं अपन, Ochre Coloured Pottery. ठीक है, और देखा जाए तो ओसीपी की सबसे ज़्यादा साइट्स कहाँ पे मिली है, राजस्थान में। और राजस्थान में highest number of OCP sites in Rajasthan की बात करें तो कहाँ कहाँ मिली, राजस्थान में नहीं, सबसे ज़्यादा कहाँ पर, मतलब राजस्थान में जो साइट्स मिली वो कहाँ कहाँ मिली, वो मिली जयपुर, झुंझुनू, अलवर, भरतपुर और सीकर, जिसमें सीकर में Ganeshwar ये सबसे इम्पोर्टेंट चैलकोलिथिक साइट है Ganeshwar, चैलकोलिथिक साइट है जहाँ पर ओसीपी भी मिली। अब देखते हैं फीचर्स। इस टाइम के फीचर्स की अगर अपन बात करें तो जो होर्ड्स मिले थे, मतलब जो भंडार मिले थे कॉपर के, उनके अंदर कुल्हाड़ियाँ मिली थी, ठीक है, स्प्लेड साइड, ठीक है, स्प्लेड साइड का मतलब दो साइड इस तरीके का कुल्हाड़ी का पैटर्न यहाँ मिलता है, ठीक है। ऐसे ही कॉन्वेक्स कटिंग, कॉन्वेक्स कटिंग आज भी आप देखते हो कई बार इस तरीके की कटिंग की कुल्हाड़ियाँ मिलना, ठीक है। कॉन्वेक्स शेप मिली, शोल्डर एक्स मिला, ऐसे ही बार सेल्ट्स, बार सेल्ट्स, आ, सेल्ट्स किसको बोलते हैं, एक ये वेपन या टूल हुआ करता था जो कि हंटिंग के लिए यूज़ किया जाता था या फिर किसी भी और पर्टिकुलर काम के लिए आप यूज़ कर सकते हो, जो एकदम शार्प हुआ करता था प्री हिस्टोरिक टाइम पे, जो मेटल से या स्टोन से किसी से भी बना हुआ हो सकता था, वो मिले, सेल्ट्स मिले, ठीक है। ऐसे डबल एज्ड एक्सेस भी मिली, एंटीना हिल्टेड स्वॉर्ड्स मतलब तलवारें भी यहाँ पर मिली, किससे बनी हुई, कॉपर से बनी हुई तलवारें, ठीक है। अब यहाँ की जो पॉटरी जो मिली उसकी क्या फीचर्स थी वो देखते हैं। पॉटरी जो मिली वो इल फायर्ड थी। इल फायर्ड का मतलब ज़्यादा बेकिंग की हुई नहीं थी, मतलब पूरी पकी हुई नहीं थी, मतलब उनका जस्ट कलर प्रोवाइड किया गया कि ऑकरिश कलर हो जाए, ऐसा कलर। देखो मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ, इसी पीपीटी के अंदर ही आपको बैकग्राउंड में दिख रहा होगा, ये देखो ऐसा कलर। ज़्यादा बेक कर दोगे तो ये वाला कलर आ जाएगा, और नहीं बेक करोगे तो ये वाला कलर आ जाएगा, और थोड़ा बहुत बेक कर दोगे तो ये वाला कलर, मतलब हल्का सा रेडिश कलर आते ही आपने बेकिंग रोक दी, मतलब सिकाई रोक दी, ऐसी पॉटरी का कलर मिला, ठीक है। और जो रिमेन्स मिले वो हैवीली वेदर्ड। वेदर्ड का मतलब क्या होता है, आपने देखा होगा ईंटों के जो मकान होते हैं, ईंटों के घर बने, ईंटों की दीवारें बनी हुई होती हैं, तो वहाँ पर अगर आपने वहाँ प्लास्टर नहीं किया सीमेंट का बाहर की तरफ, तो हवा की वजह से क्या होती है, ईंटें धीरे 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 क्या होती है, झड़ना शुरू हो जाती है। हल्के एक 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 पार्टिकल जो हैं जिस क्ले या फिर जिस सॉइल से बनी हुई रहती है ईंटें, वो डिसइंटीग्रेट होना शुरू हो जाती है। तो वो जो प्रोसेस है उसको बोलते हैं वेदरिंग, ठीक है। तो इस तरीके से क्या है, ये यहाँ पर जो पॉटरीज मिली वो वेदर्ड पॉटरी मिली। जैसे पुराना मटका होता है तो उसको आप देख सकते हो हल्का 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 वो क्या होता है, शैटर होना शुरू हो जाता है, झड़ना शुरू हो जाता है, ठीक है। और यहाँ पर क्या मिला कि अलग-अलग स्टोरेज के लिए शेप्स में अलग-अलग पॉट्स मिले, जार्स मिले, वासेस मिले। वासेस का मतलब गुलदस्ते, गुलदस्ते हो गए, बाउल्स मिले, स्टैंड के ऊपर बने हुए डिशेस, ठीक है, स्टैंड के ऊपर बनी हुई डिशेस मिली यहाँ पे, मिनिएचर पॉट छोटे-छोटे और मतलब मटकियाँ मिली या पॉट मिले, ठीक है। ये जो पूरा जो पोट्री सिस्टम मिला ये लगभग लगभग हड़प्पा के टाइम से कहीं ना कहीं कनेक्टेड, मतलब हड़प्पा का जो सिस्टम था, हड़प्पा में भी ऐसे चीज़ें यूज़ हुआ करती थी। जैसा कि मैंने ऑलरेडी बताया, कंटेम्प्रेरी तो थी, पर इनके बीच में कुछ लेन देन या ट्रांजैक्शनल सिस्टम था या नहीं, वो चीज़ यहाँ से क्लियर होता है कि सिमिलर टाइप ऑफ पैटर्न अपने को देखने को मिलता है। जैसे मैं एक बात बताऊँ, आज अगर जयपुर में कोई चीज़ें काम में आ रही हैं और वही चीज़ें अगर आप देखो इंदौर में, मध्य प्रदेश के इंदौर में जाके देखो, तो वही चीज़ें अगर मैच करके दिखेंगी, तो अगर ये सिविलाइजेशन पूरा ख़त्म होता है तो एंशिएंट टाइम फ्यूचर में क्या होगा, जो भी एक्सकेवेशन करेंगे अपने जो सक्सेसर्स होंगे वो उनको देखेंगे कि यार इन दोनों के बीच में कोई ना कोई रिलेशन तो पास्ट में रहा हुआ है, क्योंकि कुछ ना कुछ चीज़ें यहाँ पे मैच कर रही हैं। फिर आगे देखा जाए तो ये पॉटरीज जो थी ये इनके ऊपर डिज़ाइन भी बनी हुई थी। डिज़ाइन कैसी, एक तरीके से इनके अंदर इंसाइज्ड, इंसाइज्ड का मतलब तो गुदी हुई, जैसे गुदी हुई डिज़ाइन मिले। जैसे कोई ये पॉट है फॉर एग्जांपल, तो इस पॉट के ऊपर ये जो डिज़ाइन है ये केवल पेंटिंग नहीं है, अंदर की तरफ कट मारे हुए हैं, कट मार्क थे, उससे डिज़ाइन बनाई हुई थी। ऐसे ग्रेफिटी मिली। ग्रेफिटी का मतलब होता है कि जो पब्लिक प्लेसेस होती है वहाँ पर कोई पिक्चर हो या फिर कोई भी राइटिंग हो वो मिली हो, वो भी किससे बनी हुई, ब्लैक पिगमेंट्स, ब्लैक कलर का यूज़ किए हुए। ठीक है, आगे देखें तो यहाँ पर हैबिटेशन सिस्टम क्या था। ये जो हैबिटेशन सिस्टम था यहाँ का, जब एक्सकेवेशन में पता पड़ा तो देखा गया कि स्मॉल इन साइज, साइज में बहुत छोटे थे। जैसे अपन ने ऑलरेडी जो बात की थी Indus valley civilization, Indus valley civilization या फिर आहड़ बनास कल्चर की अपन बात करें तो वहाँ पर तो क्या था, एक मतलब एक पैटर्न दिखता था कि साथ में रहते थे लोग, या अर्बन अर्बनाइजेशन देखा गया था इंडस वैली सिविलाइजेशन में, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, इस वाले रीजन में well plan urban plan urban planning बहुत अच्छी थी वहाँ पे। बट यहाँ पे जो देखा गया ये हैबिटेशन जो था वो साइज़ में बहुत छोटा था, और ये इसकी वजह ये हो सकती है कि ये डेफिनेटली कुछ टाइम के लिए ही इस वाले रीजन में रुके होंगे। जैसे नोमेड नोमेड्स नहीं होते आजकल, अपन देखते हैं कि एक रीजन में आए, पंद्रह बीस साल रहे, वहाँ पर एक जो भी रिसोर्सेज था उनका यूज़ किया, रिसोर्सेज जैसे एक्सप्लॉइट हुए दूसरी जगह शिफ्ट हो गए। तो यहाँ पर थोड़े दिनों के, थोड़े सालों के लिए रहे, तो इस वजह से वो ग्रुप में भी रहेंगे तो क्या होंगे, छोटे छोटे ग्रुप्स में रहना उन्होंने शुरू कर दिया, और साथ में ज़्यादा लंबे समय तक वो एक जगह पे नहीं रुके। अब ये जो देखा गया कि एक्सकेवेशन में साइज़ इनकी स्मॉल थी, तो इकोनॉमी का भी पता पड़ता है अपने को और मटेरियल का भी पता पड़ता है कि कैसी पॉटरी यहाँ पर यूज़ हुई है। जैसे अगर आपकी इकोनॉमी फ्लोरिश नहीं है, एडवांस नहीं है, तो आप वहाँ पर इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ क्या करोगे, थोड़ी कम होंगी, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ भी कम होगी और साथ में कल्चरल एडवांसमेंट, कल्चरल जो डेवलपमेंट होता है वो भी आपको कम मिलेगा। और जो पॉटरीज हैं वो भी आपको कहीं ना कहीं, जैसे बात की थी अपने इल फायर्ड, इल फायर्ड का मतलब कम फायर्ड, कम बेक्ड, तो वो चीज़ें क्या शो करती हैं कि ये कहीं ना कहीं Indus valley civilization, Ahar Banas culture से कहीं ना कहीं ये ओसीपी जो सेटलमेंट था वो थोड़ा बहुत इकोनॉमिकली वीकर थे। ठीक है, और आगे देखें यहाँ पे तो जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ जो होती थी जिसमें कल्टीवेशन की बात करें तो राइस और बार्ली का तो यहाँ पे डोमेस्टिकेशन हो, मतलब कल्टीवेशन होता था, और कैटल्स का डोमेस्टिकेशन होना शुरू हो गया था, जैसे कि नियोलिथिक साइड, नियोलिथिक एज की अपन ने ऑलरेडी बात की, उसी टाइम से आ गया था, उसी का इन्फ्लुएंस यहाँ पे है। ऐसे ही अर्थ फ्लोर्स जो थे, अर्थ फ्लोर का मतलब क्या हो गया कि जो सरफेस आपने देखी वो इस तरीके से रैम्ड, रैम्ड का मतलब होता है कि फोर्सफुली क्रश किया हो, जैसे अपन पत्थर डाल दें एक एरिया में और आपने ऊपर रोलर चला दिया, जैसे रोड आप डालते हो ना उस तरीके से, तो अर्थ फ्लोर मिले, मतलब मिट्टी से बनी हुई रोड ही मिली वहाँ पे। वो ऐसे ही देखोगे तो पोस्ट होल्स आपको मिले बहुत सारे कि जहाँ पर आप कुछ भी डंप कर सको कोई भी चीज़ को। ऐसे ही बेक्ड और अनबेक्ड ब्रिक्स मिली, मतलब ईंटें मिली जो सिकी हुई भी थी और कच्ची भी थी। ऐसे ही टेराकोटा से बनी हुई ह्यूमन फिगर्स भी मिले, बैंगल्स भी मिली, चूड़ियाँ भी मिली, बीड स्टोन और बोन भी मिले यहाँ पे बहुत ज़्यादा। और ये देखो आप यहाँ पे इस तरीके के इक्विपमेंट्स यूज़ होते हैं, ठीक है। जो सेल्ट्स जो है बोला था वो सेल्ट्स टर्म इन्हीं के लिए यूज़ होता है। वो एक तरीके से इस तरीके से होता है कि इनका यूज़ आप हंटिंग में भी कर सकते हो और इनका हंट, इनका यूज़ आप किसी भी कोई चीज़ को तोड़ना है या फिर यूँ मान लो बार्क उतारनी है आपको किसी भी पर्टिकुलर, सॉरी छाल उतारनी है आपको किसी भी पेड़ की, इस तरीके से। अब इम्पोर्टेंट साइट्स की अगर बात करें ओसीपी की, तो उसमें आप देखोगे अपन राजस्थान के लिए कंसर्न पे ज़्यादा ध्यान देंगे तो हरियाणा में झज्जर वाले रीजन में और हरियाणा अपने राजस्थान के सीकर में Ganeshwar, ये इंपॉर्टेंट लोकेशन है Ochre Coloured Pottery Culture की, जो कि चैल्कोलिथिक टाइम पे हुई। राजस्थान में अगर इंपॉर्टेंट देखें तो दो जगह हैं, एक तो है Ganeshwar जो कि सीकर में है, मैप में देखा, एक Jodhpura जयपुर में। इंपॉर्टेंट साइट जो है इसमें वो है Ganeshwar, इसके बारे में ही अपन बात करेंगे। Jodhpura एक एग्जाम्पल के तौर पे आप कहीं पे भी कोट कर सकते हो। अगर ओसीपी कल्चर के बारे में मेंस में क्वेश्चन आता है तो आप आराम से वहाँ पे अप्रोच कर पाओ, ठीक है। ये जो स्लाइड है आपकी ये दो नंबर की है, सीधी सीधी कि ऑकर कलर ओसीपी साइट क्या है मैंने ऑलरेडी बता दिया, ओसीपी क्या है। दूसरा Ganeshwar और Jodhpura ही, अगर ये कंटेंट आप देते हो दो में से डेढ़ या दो नंबर आराम से आपको मिल जाएंगे, ठीक है। अब Ganeshwar सीकर की अपन बात कर लेते हैं, वहाँ पर ये कहाँ पर लोकेटेड है। ये नीमका थाना तहसील है सीकर की, वहाँ पर लोकेटेड है, उसमें है, उस एरिया में है। और यहाँ पर एक्सकेवेशन जब किया गया तो पता पड़ा कि ये यहाँ की सिविलाइजेशन लगभग चार हज़ार साल पुरानी थी। अब चार हज़ार साल पुराने की कंपैरिजन में आप देखोगे तो वो इंडस वैली सिविलाइजेशन के कंटेम्प्रेरी लगभग हो जाता है। दूसरा, ये जो लोकेशन है Ganeshwar की, वो जहाँ से कांतली रिवर, रिवर्स के बारे में ऑलरेडी पढ़ा चुका हूँ, Rajasthan Geography में आप जाके देख सकते हो। तो कांतली रिवर जहाँ से ओरिजिन होती है, खंडेला की पहाड़ियाँ, उसी रीजन में है ये, ठीक है। तो वहाँ से आगे निकलते हैं तो दस दृष्टाव, आ, दृशाद, दृषद्वती रिवर है, दृषद्वती रिवर, वो इसकी ट्रिब्यूटरी है कांतली की। ये क्या है, Internal Drainage system का पार्ट है ये, ठीक है। तो इतना ज़्यादा न्यूज़ में भी नहीं रहती ये चीज़ें। दृषद्वती रिवर, इनका दोनों का कॉन्फ्लुएंस था, ठीक है। तो कांतली रिवर के सोर्स के पास में लोकेटेड है क्या, Ganeshwar, जो कि दृषद्वती रिवर इसकी साथ की ट्रिब्यूटरी है, जो कहाँ से ओरिजिनेट होती है, सोनी बाद्रा और नॉर्थ, नॉर्थ साइड में जो Ganeshwar के है वहाँ से ओरिजिन होता है। जब इसके बारे में पता पड़ा कि Ganeshwar के अंदर भी कुछ ना कुछ सिविलाइजेशनल रिमेन्स हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन के टाइम पे, Chalcolithic जो एज थी उसका भी यहाँ पे इन्फ्लुएंस है, तब रतनलाल मिश्रा ने यहाँ की बारे में लिखा कि यहाँ पर red pottery with black portraiture मिला। मतलब कलर तो रेड था पॉटरी का, बर्तन तो रेड था, पर उसके ऊपर जो डायग्राम जो भी पेंटिंग बनी हुई थी वो ब्लैक कलर से बनी हुई थी। साथ में ये पता पड़ा कि यहाँ का जो ये सिस्टम था पूरा का पूरा 2500 से 2000 बीसी के टाइम का था, ठीक है। और ये एक्सकेवेशन किया गया था वो हुआ था 1977 में, कहाँ पर, Ganeshwar में। ओके, तो यहाँ पर अपन ने देखा कि Ganeshwar कौन से रीजन में लोकेटेड है और इस पर्टिकुलर साइट के एक्सकेवेशन को अपनी वर्ड्स के अंदर किसने लिखा, रतनलाल मिश्रा ने। एक चीज़ मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, ये जो नाम आ रहे हैं, बीबी लाल हो गए, रतनलाल मिश्रा हो गए, जितने भी नाम आ रहे हैं, ठीक है, टेसिटोरी का नाम आया था पहले इनिशियली, तो उन चीज़ों, उन नामों को आप ज़रूर से ध्यान रखें क्योंकि इनके बारे में भी प्रीलिम्स में या फिर मेंस में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। Ganeshwar की अगर अपन बात करें तो Ganeshwar से ही थोड़ा आगे चलते हैं तो सीकर झुंझुनू का जो अरावली रीजन वाला बेल्ट है जहाँ पर कॉपर ज़्यादा मिलता है, पर्टिकुलरली खेतड़ी की बात कर रहे हैं, वो इसके पास में ही पड़ता है। इस कॉप यहाँ की जो खेतड़ी की जो कॉपर माइंस थी वहाँ से हड़प्पा को कॉपर सप्लाई होता था और वो फिर वहाँ पे इसको मिक्स करके और फिर ब्रॉन्ज बनाते थे, इसका अलॉय बनाते थे ब्रॉन्ज। ओके, अभी तक आपने जवाब वैसे दिया नहीं, पर मैं बता देता हूँ चलो कि ब्रॉन्ज है वो कॉपर के साथ में अगर टिन को मिक्स किया जाता है तो बनता है। एक चीज़ मैं आपको बता दूँ, ये जो ब्रॉन्ज वाला जो कॉन्सेप्ट है ना, ब्रॉन्ज अलॉय, इसके बारे में प्रीलिम 2018, 2018 में क्वेश्चन आ चुका है। ऐसे कैसे एकदम सिंपल क्वेश्चन था, अगर आपको पता हो तो। ये साइंस में भी गया अपने आप में और हिस्ट्री में भी देख लो, कहीं ना कहीं कोरिलेट करते हैं। तो सब्जेक्ट्स देखो इतना इंटरेक्टेड होते हैं, तो एक भी सब्जेक्ट अगर आपका अंडरस्टैंड नहीं किया हुआ है कोई सा भी, चाहे वो पॉलिटी हो, चाहे हिस्ट्री हो, चाहे ज्योग्राफी हो, चाहे इकोनॉमी हो, तो आप कहीं ना कहीं अपनी तैयारी में अपने आप को लैकिंग पाओगे, पीछे रहोगे। तो हर सब्जेक्ट की कॉन्सेप्ट्स अपने क्लियर होने चाहिए। चीज़ों को रटना एक डिफरेंट चीज़ होती है, पर आपके जब तक कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं होंगे तब तक अपन कैसे ग्रो कर सकेंगे, और वो भी सिविल सर्विसेज एग्जाम प्रिपरेशन के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे देखा गया कि कॉपर के ऑब्जेक्ट्स भी मिले, माइक्रोलिथ छोटे स्टोन के टूल्स भी मिले और पॉटरीज भी मिली। ऐसे ही कॉपर के जो ऑब्जेक्ट्स जो मिले, क्योंकि Chalcolithic Age ही चल रही है, क्योंकि यहाँ पे साथ में खेतड़ी का कॉपर बेल्ट भी यहीं पे अवेलेबल है, तो और जो टूल्स मिले या फिर वेपन मिले वो क्या थे, एरो हेड मिला, स्पीयर हेड मिला, फिश हुक। यहाँ से देखो फिश हुक, ये आइडिया मिल जाता है कि हाँ ये फिश हंटिंग भी किया करते थे, नदी के आसपास में लोकेशन आई गई थी नियोलिथिक एज के अंदर। बैंगल्स मिले और कॉपर के बने, और चिसल्स, चिसल्स के बारे में ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। चिसल्स क्या होता है, एक तरीके से ये छेनी होती है। छेनी का मतलब क्या होता है कि कोई भी ऐसा टूल जिसका यूज़ करके आप स्ट्राइक करके किसी पर्टिकुलर चीज़ को शैटर करते हो, तोड़ते हो, ठीक है, वो चिसल्स छेनियाँ मिली कॉपर की बनी हुई। ऐसे ही आगे देखें तो जो माइक्रोलिथ जो मिले यहाँ पे वो ज्योमेट्रिक इंडस्ट्री को शो करता है, मतलब यहाँ पर अलग-अलग स्ट्रक्चर के मतलब मिले अपने को माइक्रोलिथ, स्टोन की बने हुए जो टूल्स मिले, जिसके अंदर ब्लंटेड बैक ब्लेड मिली। ब्लंटेड, ब्लंट का मतलब होता है एक तरीके से एक शार्प का जस्ट ऑपोजिट, ठीक है। ब्लंटेड बैक ब्लेड्स, ब्लेड्स ऐसी मिली जो थोड़ी बहुत क्या थी, मतलब जिनकी एजेस जो थी वो बिल्कुल शार्प ना होकर के हल्की सी ब्लंट थी, ठीक है। ऐसे ही ऑब्लिकली ब्लंटेड ब्लेड मिली, ल्यूनेट्स मिले, और ट्राइंगल, देखो ट्राइंगल यहाँ पे सीधा सीधा आ गया आपने। ज्योमेट्रिक आइडियाज़ को बताता है कि कैसे ज्योमेट्रिक एक तरीके से ये यूज़ होते थे वेपन या फिर टूल्स बनाने के अंदर ज्योमेट्रिक्स, ज्योमेट्री का कितना यूज़ होता था, वो चीज़ क्लियर हो गई। ल्यूनेट्स क्या होते हैं, क्रिसेंट शेप, मैं आपको यहाँ पे बना देता हूँ। आजकल अपन खेती की जो आप करते होंगे कटाई, तो इस तरीके का आप यूज़ करते हो एक टूल, ठीक है। अब लोकल एरिया में हमारी तरफ तो दांतली बोलते हैं, बाकी don't know आपकी तरफ क्या बोलते हैं इनको। तो इस तरीके का एक टूल यूज़ होता है जिसका आप किसी का हंट करने में भी यूज़ कर सकते हो और ये हार्वेस्टिंग के लिए भी यूज़ होती है। जैसे कि हार्वेस्टिंग, अपन ने कल्टीवेशन की बात की तो कल्टीवेशन में बार्ली एंड राइस, ये दो इंपॉर्टेंट क्रॉप्स की बात अपन कर चुके हैं ओसीपी कल्चर राजस्थान के लिए। यहाँ पर जितने भी टूल्स मिले उनके लिए जो रॉ मटेरियल था वो कौन-कौन से थे, क्वार्ट्ज, गार्नेट एंड जैस्पर, ये मिनरल्स होते हैं, ठीक है, क्वार्ट्ज, गार्नेट एंड जास्पर। इनके अंदर अलग-अलग, इनकी अलग-अलग केमिकल कॉम्पोजिशन होती है। सिलिकॉन का जो रेशियो होता है, सिलिकॉन, आयरन, एल्यूमिनियम, जो भी अर्थ के क्रस्ट में मटेरियल मिलता है उसका अलग-अलग कॉम्बिनेशन मिलता है, ठीक है, उसके अकॉर्डिंग। तो ये रॉ मटेरियल की तरह यूज़ होते थे कोई भी इम्प्लीमेंट्स बनाने के लिए या टूल बनाने के लिए या फिर वेपन बनाने के लिए। ऐसे ही जो पॉटरी मिली यहाँ पे, वो पॉटरी का जो पर्पज़ था वो भी यहाँ पे क्लियर होता है कि स्टोरेज के लिए भी जार्स यूज़ होते थे, वासेज यूज़ होते थे। वासेज का मतलब हो गया एक तरह गुलदस्ते टाइप चीज़ हो गई। बेसिन का मतलब बड़े बर्तन हो गए जिसके अंदर आप पानी स्टोर करके रख सकते हो। ऐसे बॉल्स हो गए, लिड्स हो गए, ढक्कन हो गए और साथ में मिनिएचर पॉट्स जिनका डेकोरेटिव पॉइंट ऑफ व्यू से यूज़ कर सकते हो। आज भी करते हैं, उस टाइम पे भी करते थे। तो आज अपन ने बात की कि Ganeshwar का जो ओसीपी पैटर्न है Ochre Coloured Pottery Culture जो है, जो राजस्थान के नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में लोकेटेड है, उस रीजन की अपन ने बात की। और कौन-कौन से डिस्ट्रिक्ट्स में आया, ये था झुंझुनू, सीकर, जयपुर का कुछ पार्ट और अलवर का कुछ पार्ट। मतलब जो पार्ट हरियाणा और यूपी से थोड़ा बहुत अटैच्ड है, उस वाले हरियाणा से मेनली, तो उस रीजन में अपने को ये चीज़ें मिलती हैं। और ये ओसीपी नाम क्यों दिया गया है, क्योंकि यहाँ पर जो पॉटरी मिली वो रिसर्च तो शुरू की गई थी कॉपर के जो हॉर्ड्स थे उनके पॉइंट ऑफ व्यू से ही कॉपर की एक और साइट है, पर जब आपने खुदाई शुरू की तो आपको वहाँ पर क्या ज़्यादा क्वांटिटी कॉपर के अलोंग क्या-क्या मिला, ओसीपी। ठीक है, तो इस तरीके से आज अपना ये टॉपिक यहीं ख़त्म होता है। So thank you very much for watching this video. Subscribe कर लो और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लो। Thank you.